दिल्ली MCD चुनाव के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। जी हां, आज दिल्ली में MCD के चुनाव हो रहे हैं। एक और जहां तमाम राजनीतिक पार्टी के नेता अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं, तो वहीं मनीष सिसोदिया, ajay maken और डॉक्टर हर्षवर्धन का बयान सामने आया। जी हां, आइए आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ कहा अपनी जीत को लेकर ajay maken ने।
देखिए, ये चुनाव नगर निगम का, गलियों का, नालियों का, सफाई का, कूड़े के ढेरों का, पार्कों का, इन सब चीज़ों का चुनाव है। तो मेरा सभी लोगों से, सभी मतदाताओं से यही अपील है कि इस चुनाव के अंदर कैंडिडेट को देखें और कैंडिडेट्स को देख करके कौन उनका सबसे ज़्यादा काम कर सकता है उसके आधार के ऊपर वोट दें। और मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट सबसे बेहतरीन है और लोग जो हैं कैंडिडेट को मुख्यतः देख करके, क्योंकि जो आदमी उनके लिए अवेलेबल हो चुनाव के बाद, क्योंकि ये सबसे छोटी निचली सीढ़ी है हमारे लोकतंत्र की, तो इसके अंदर ऐसा व्यक्ति चुन करके जाना चाहिए जो सुलभ हो, हर किसी को चौबीसों घंटे उपलब्ध हो।
सर, 15 साल से एमसीडी।
सर, ये पॉलिटिकल एक्सपर्ट का मानना है कि सर ये बाईपोलर कॉन्टेस्ट हो गया है आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच में।
देखते हैं,
आप कितना सही मानते हैं?
कांग्रेस कहाँ पर अपने आप को देख रही है सर?
ऐसा है कि पिछली बार भी यही कहते थे और पिछली बार जो है हम लोग 24% वोट लेकर के आए थे और जो है 31 सीटें हम लोग जीते थे। तो ऐसा नहीं है। पार्लियामेंट के अंदर भी जो 2019 का चुनाव हुआ था, पार्लियामेंट के अंदर भी हम लोगों के 23-24% वोट उस टाइम पे भी थे और उस टाइम पे तो आम आदमी पार्टी थर्ड हो गई थी। तो ये दिल्ली की जनता है, कोई मैं आपको 30-40 साल पुरानी बात नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको भी 2 साल, 3 साल और 5 साल पुरानी बात, पिछले इलेक्शंस की बात बता रहा हूँ। तो ऐसा नहीं है।
सर, एक सवाल और है ना, आप 2012 में एक व्यवस्था बनी थी और 3 नगर निगम हो गए थे, एक बार फिर से सारे नगर निगम ज्वाइंट हो गए और सिंगल नगर निगम है। आपको लगता है कि इससे थोड़ा फर्क पड़ता है ना?
देखते हैं, अभी जो जिस वक्त 3 नगर निगम बनाई गई थी उस वक्त एक सोच थी कि कमिश्नर्स जो हैं वो एक कमिश्नर इतना बड़ा पूरी दिल्ली को कैसे संभालेगा और एक हेडक्वार्टर्स पूरी दिल्ली को कैसे देखेगी, दिल्ली बहुत बड़ी हो गई है। और उस चीज़ को ध्यान में रख करके 3 हिस्से करे गए थे। जमुना पार के लोगों को दूसरी जगह पे आने में दिक्कत होती है और सारी पूरी की पूरी दिल्ली एक जगह के ऊपर कैसे जा सकती है, तो ये ध्यान में रख करके करा गया था। सर्विसेज इम्प्रूव हो, ये करके करा गया था।
सर, कांग्रेस अपने आप को कहाँ देख रही है? आखिरी सवाल सर।
मैंने बताया तो है।
तो देखा आपने ajay maken ने क्या कुछ कहा। इसके अलावा आप अपने दर्शकों को बता दें कि मनीष सिसोदिया भी जीत का दावा कर रहे हैं और बीजेपी पर निशाना साध रहे हैं।
आज
आज दिल्ली में MCD के लिए मतदान है और दिल्ली के 1.5 करोड़ लोग आज दिल्ली नगर निगम के लिए अपनी सरकार चुनेंगे। तो मेरी सभी 1.5 करोड़ वोटर्स से रिक्वेस्ट है, उनसे निवेदन है कि आज MCD में अपना मतदान करते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि MCD का सबसे पहला काम है दिल्ली का कूड़ा साफ करना, दिल्ली के कूड़े के पहाड़ ख़त्म करना, दिल्ली में व्यापारियों को ईमानदारी से लाइसेंस देना, दिल्ली की गलियों को बनवाना, दिल्ली में अंदर की कॉलोनियों की नालियाँ गलियाँ सबको ठीक रखना, पार्कों को सुंदर रखना, ये सब MCD के काम हैं।
माइक नीचे कर लो।
नाली, सड़क, पानी, जो पार्क हैं, ये सब MCD के काम है। आवारा पशुओं से दिल्ली को साफ़ सुथरा रखना, ये सब MCD के काम है। तो अपना वोट MCD में यही सोच समझ कर दें कि आज आप दिल्ली को साफ़ सुथरा बनाने के लिए वोट कर रहे हैं, कूड़ा मुक्त दिल्ली बनाने के लिए वोट कर रहे हैं, कूड़े के पहाड़ हटाने के लिए वोट कर रहे हैं, MCD में भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए वोट कर रहे हैं, MCD को जो उसका मेन काम है दिल्ली को स्वच्छ साफ सुंदर बनाना, उसके लिए वोट कर रहे हैं। मेरी सब वोटर्स से यही अपील है, आपके वोट के ज़रिए हम मिलकर दिल्ली को स्वच्छ बनाएंगे, सुंदर बनाएंगे।
सर, पिछले बार 54% वोटिंग हुई थी, दिल्ली वालों से ज़्यादा से ज़्यादा वोट करने की अपील करेंगे। रविवार का दिन है तो लोग छुट्टी का दिन ना समझें।
मैं फिर से 1.5 करोड़ वोटर्स से अपील करना चाहूँगा कि मतदान बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है लोकतंत्र में जो हमको मिली है। दुनिया के बहुत सारे देशों के लोग इसके लिए तरसते हैं। हम बहुत सौभाग्यशाली हैं कि बाबा साहब अम्बेडकर की वजह से हम सबको ये अधिकार मिला हुआ है कि हम मतदान दे सकें और अपनी सरकार चुन सकें। इसमें बिल्कुल भी आलस्य ना करें और इसको उतना ही ज़रूरी समझें जितना हमारी ज़िंदगी के और काम हैं। आपके मतदान की बदौलत ही दिल्ली साफ सुंदर बनेगी।
एक और सर बदलाव है, परिसीमन के बाद ये पहला चुनाव है दिल्ली।
परिसीमन इन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने कराया, लेकिन मुझे लगता है कि इन सब के बावजूद आज दिल्ली मन बना चुकी है कि जो कूड़ा उनकी गलियों में दिखता है, जो कूड़े के पहाड़ दिखते हैं, सब पर इस बार झाड़ू चलाएगी दिल्ली।
272 से 250 सीट हो जाना नुकसान देख रहे हैं आप?
नहीं, ये तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लोगों को अल्टीमेटली अपनी गलियां साफ चाहिए। 15 साल से भारतीय जनता पार्टी ने कोई साफ सफाई नहीं कराई, कूड़े के पहाड़ दिए, हर तरफ गंदगी फैलाई, तो पूरी तरह से फेल भारतीय जनता पार्टी पे इस बार जनता झाड़ू चलाना चाहती है। वो 250 वार्ड में भी और 272 वार्ड में भी लोगों को तो अपनी सफाई चाहिए।
सर, कैंपेन किस तरह से देखते हैं? बीजेपी के बड़े बड़े कद्दावर नेता उतरे मैदान में।
और पूरा नेगेटिव प्रचार रहा है।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी के पास क्योंकि 15 साल की विफलता थी, 15 साल में अब लोग ये पूछ रहे थे उससे कि भाई आपने काम क्या किया, तो इसलिए लोग भारतीय जनता पार्टी के पास कुछ कहने के लिए नहीं था, कोई जवाब नहीं था, तो उन्होंने नेगेटिव कैंपेनिंग की। हमारे पास में ये था कि केजरीवाल जी को जो जिम्मेदारी दिल्ली की जनता ने दिल्ली सरकार बनाते वक्त दी थी, वो सारे काम केजरीवाल जी ने किए, तो अब MCD वाले सारे काम भी केजरीवाल जी करवाएंगे जब दिल्ली की जनता वोट करेगी।
लगता है सर, मिनी पार्षद का जो 11वीं गारंटी थी वो बहुत आकर्षक थी वोटर्स के बीच में।
देखिए, RWAs सारी की सारी मिनी पार्षद के रूप में ही काम करती रही हैं और जब भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से फेल रही है तो MCD में भारतीय जनता पार्टी के फेलियर की भरपाई अपने अपने क्षेत्र में लोगों ने RWS बना के की, अपने इलाके की साफ सफाई और व्यवस्था देखने के लिए। तो आगे जब केजरीवाल जी की गवर्नेंस इसमें चलेगी MCD में, तो RWS को मिनी पार्षद की ऑफिशियल भूमिका में रखा जाएगा। Thank you.
तो देखा आपने कि क्या कुछ कहा मनीष सिसोदिया ने। वहीं डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी पर निशाना साधते हुए अपनी जीत की बात कही।
देखिए, मतदाता बहुत समझदार होता है और मुझे पूरा विश्वास है कि दिल्ली के मतदाता बाहर भी निकलेंगे बड़ी संख्या में, विशेषकर युवा भी बाहर निकलेंगे, हमारी माताएं बहनें भी निकलेंगी और दिल्ली के मतदाता जो पार्टी सबसे ज़्यादा ईमानदारी से अपना राष्ट्र धर्म, अपना समाज धर्म, अपना मानव धर्म पालन करती है, उसको मजबूत करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो पार्टी राष्ट्रीय एकता, राष्ट्रीय अखंडता, राष्ट्रीय सुरक्षा और राष्ट्र के विकास के मुद्दों को लेकर भारत को नई ऊंचाइयों की ओर ले जाने का प्रयास कर रही है, उसके पक्ष में निश्चित रूप से वोट करेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि दिल्ली के जो लोग हैं वो चाहते हैं कि दिल्ली को प्रदूषण से मुक्ति मिले, दिल्ली में यमुना मैया साफ और निर्मल हो, दिल्ली शराब की राजधानी ना बने, दिल्ली में गरीब लोगों की झुग्गियों के स्थान पर उनके लिए मकान बने और दिल्ली और सुंदर बने। मुझे पूरा विश्वास है कि दिल्ली के लोग ये नहीं चाहते कि दिल्ली के अंदर भ्रष्ट लोग, ऐसे लोग जो राजनीतिक मूल्यों के नाम पर सत्ता में आए और सबसे अधिक जिन्होंने राजनीतिक मूल्यों को समाप्त भी किया है, उनको पूरी तरह से नष्ट किया है, वो भ्रष्टाचार के बड़े बड़े पहाड़ों पर बैठे हैं। कोई जेल में है, किसी की आधा दर्जन बार बेल रिजेक्ट हो चुकी है, किसी के साथियों के खिलाफ हजारों पेज की चार्जशीट CBI के द्वारा दर्ज की जा रही है, किसी पार्टी के 49 विधायकों के ऊपर 169 भ्रष्टाचार के केस पिछले 7 साल के अंदर दर्ज हो गए हों। ये सारी बातें दिल्ली की जनता बहुत गहराई और गंभीरता से देख रही है। उसने पिछले 15 साल में MCD के शासन में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किए गए अच्छे कामों को देखा है। वो दिल्ली में जब 5 साल भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, उस सरकार का भी काम उसने देखा है। और आज पिछले 8 साल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से भारत का नाम देश और दुनिया में रोशन किया है, देश को एक असाधारण ऊंचाइयों तक पहुंचाया है, देश के अंदर समाज जीवन के हर क्षेत्र के लिए, हर व्यक्ति के लिए, गरीब, मजदूर, किसान, महिला, नौजवान, बुजुर्ग, सबके स्वाभिमान के लिए काम किया है। और कोई समाज जीवन के अंदर कोई ऐसा वर्ग, कोई क्षेत्र नहीं है जहां प्रधानमंत्री जी के कार्यक्रमों के द्वारा करोड़ों लाभार्थियों की लंबी एक सूची ना हो। तो मैं समझता हूं कि दिल्ली की जनता बहुत समझदार है, अपने विवेक का इस्तेमाल करेगी, बड़ी संख्या में घर से बाहर निकलेगी और जब यहाँ आएगी तो निश्चित रूप से देश हित के अंदर, समाज हित के अंदर, मानव हित के अंदर वो वोट करेगी। इतना ही मुझे आज इस अवसर पर कहना है।
डॉक्टर साहब, स्थानीय मुद्दे बहुत जोरों शोरों से दिख रहे हैं।
कितनी सीटें देख रहे हैं आपकी एमसीडी में इस बार?
कूड़े के ढेर की बात बहुत की जा रही है,
क्या कूड़ा कचरा साफ सफाई की बात नहीं होगी चुनाव में?
किसकी?
कूड़े के ढेर का गंदगी उसकी बात।
कूड़ा कचरा गंदगी जो है दिल्ली में।
नहीं, कूड़ा कचरे की क्यों नहीं बात होगी। कूड़े, देखिए, ये दिल्ली के अंदर एमसीडी ने शायद जितना अच्छा काम कूड़े के मसले पर किया है, आज दिल्ली का 70-80% कूड़ा जो है वो वेस्ट टू वेल्थ में परिवर्तित होता है। एनर्जी के अंदर हज़ारों जो है टिपर जो है वो सैकड़ों घरों के अंदर जो है सुबह सुबह कूड़े को उठाते हैं। मैंने इतने वर्षों में इतना बेहतर काम नहीं देखा कि अधिकांश क्षेत्र जो है वो ढलाव मुक्त हो गए हों, सैकड़ों कॉम्पैक्टर जो है घर घर लग गए हों, कूड़े के जो ढेर 3 जगह पर होते थे वो उनकी ऊंचाई 20 मीटर कम हो गई हो। दिल्ली में जो सरकार है वो कूड़े के ढेर की बात तो कर रही, लेकिन भ्रष्टाचार के जो पहाड़ बड़े बड़े, जिन पे किसी पहाड़ के ऊपर दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री बैठे हुए हैं, किसी पहाड़ के ऊपर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री बैठे हुए हैं, और सबसे बड़े पहाड़ के ऊपर तो शायद भ्रष्टाचार के जो कि नेतृत्व कर रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री बैठे हुए हैं। आपको याद होगा कि जब हवाला डायरी में हमारे दिल्ली के मुख्यमंत्री मदन लाल खुराना जी और हमारे नेता लाल कृष्ण आडवाणी जी का नाम आया था, तो एक मिनट के अंदर उन दोनों ने, एक ने दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से और एक ने पार्लियामेंट से इस्तीफा दे दिया था और कहा था कि जब तक हमारा नाम क्लियर नहीं होगा तो हम वहाँ वापस नहीं लौटेंगे। और यहाँ आप दूसरी तरफ उदाहरण देख लीजिए कि आज हमें दुख होता है ये जानकर कि जो दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री 6 महीने से जेल में है, 6 बार उनकी बेल रिजेक्ट हो चुकी है।
सैकड़ों करोड़ के उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के केस हैं। तो मैं समझता हूं कि दिल्ली के लोग ये घर घर शराब पहुंचाने के लिए, दिल्ली के लोगों ने जो हमारी माताओं बहनों की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए, नौजवानों को बर्बाद करने के लिए, ये सब चीज़ों के लिए शराब की राजधानी बनाने के लिए दिल्ली के अंदर लोगों को सरकार बनाकर नहीं दी है। लोगों के सामने एकदम स्पष्ट है सारी चीज़ और कोई भी समझदार आदमी, मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार से लगातार, देखिए दिल्ली में सरकार तो थी इस पार्टी की 2015-17 में भी, तब भी एमसीडी के अंदर जो है इनकी सारी करतूतों को देखकर दिल्ली के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को जिताया और लगातार 2007 में, 2012 में, 2017 में जिताया। अगर हम अच्छा काम ना कर रहे होते तो दिल्ली में हमारे 7 में से 7 सांसद लंबे समय से ना जीत रहे होते। तो दिल्ली के लोगों के सामने जो फैसला करना है वो उसके लिए सारी बातें बहुत स्पष्ट हैं। मैं फिर से अपील करूंगा कि दिल्ली के लोग आज बड़ी संख्या के अंदर घर से बाहर निकलें और अपने विवेक का इस्तेमाल कर कर जल्दी से जल्दी अपने मताधिकार का प्रयोग करें।
बीजेपी कितनी सीट जीतेगी सर?
अब कितनी सीटें तो भैया देखो, ये तो कोई आपको पंडित जी बता सकते हैं, एस्ट्रोलॉजर बता सकते हैं, लेकिन बीजेपी की बहुत प्रभावी जीत होगी और बीजेपी एमसीडी में लगातार चौथी बार सत्ता के अंदर आएगी, इतना मैं विश्वासपूर्वक कह सकता हूँ।
हालांकि तीनों बड़े नेता अपनी पार्टियों की जीत को लेकर बात करें, लेकिन दिल्ली एमसीडी चुनाव से ये तय हो जाएगा कि क्या दिल्ली से भाजपा का पूरी तरह से सफाया होगा या एक बार फिर दिल्ली एमसीडी चुनाव में बीजेपी की वापसी होगी। ये माना यह जा रहा है कि दिल्ली की जनता काफ़ी हद तक बीजेपी से नाराज़ थी और यही वजह है कि नाराज़गी की वजह वोटिंग में देखी जा भी रही है। तो क्या वाकई दिल्ली में एक बार फिर दिल्ली एमसीडी में क्या एक बार फिर जो है एक नया मौका आम आदमी पार्टी को मिल रहा है और बीजेपी को झटका लग रहा है? तो ये पूरी बात दिल्ली में भाजपा के लिए ठीक नहीं रहेगी और वाकई देखा जाए तो दिल्ली से पूरी तरह ही भाजपा का सफाया भी हो जाएगा। SPN9 news room की रिपोर्ट।